नमस्कार, VKBNews की सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मुंबई में कोरोना मरीजों की संख्या में लगातार आ रही गिरावट के चलते शीघ्र ही प्रतिबंधों में ढील देने की तैयारी की जा रही है। वहीं महाराष्ट्र की महिला पुलिस कर्मियों के लिए खुशखबर है। राज्य के पुलिस महानिदेशक संजय पांडे ने एक आदेश जारी कर उनकी सेवा अवधि में कटौती का निर्णय लिया है। इसी बीच सुप्रीम कोर्ट से 12 बीजेपी विधायकों के निलंबन पर मिली करारी शिकस्त के बाद महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक ने कहा कि आदेश को पहले हम पढ़ेंगे और फिर उस पर अंतिम फैसला विधानसभा अध्यक्ष लेंगे। उधर एक मराठी फिल्म में बच्चों को अश्लील हरकत करते दिखाए जाने के मामले में फिल्म निर्माता निर्देशक महेश मांजरेकर की मुश्किलें बढ़ सकती है। दो गैर सरकारी संगठनों ने मांजरेकर के खिलाफ अदालतों में शिकायत की है। इसी बीच राज्यपाल सचिवालय के बाद अब राज्य सरकार ने भी राज्यपाल कोटे वाले विधान परिषद के 12 सदस्यों की सूची उपलब्ध कराने से इनकार कर दिया है। सूचना अधिकार कानून के तहत यह जानकारी मांगी गई थी। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानें हमारे साथ।
देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में कोरोना मरीजों की संख्या में लगातार आ रही गिरावट के चलते शीघ्र ही प्रतिबंधों में ढील देने की तैयारी की जा रही है। मुंबई में बाग, खेल के मैदान, पर्यटक स्थल, पार्क, चिड़ियाघर, संग्रहालय को शर्तों के साथ खोलने पर विचार किया जा रहा है। बीएमसी के अतिरिक्त आयुक्त सुरेश काकानी का कहना है कि मुंबई में कोरोना के मामलों में कमी आई है। राज्य सरकार और टास्क फोर्स के साथ चर्चा कर अनलॉक की प्रक्रिया शुरू करने के संबंध में जल्द ही निर्णय लिया जाएगा। अगले हफ्ते से अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। काकानी ने कहा कि अगर मुंबई में इसी तरह कोरोना के मामलों में गिरावट का सिलसिला जारी रहा तो कुछ अन्य प्रतिबंधों में भी ढील दी जा सकती है। विशेषज्ञों की राय ली जा रही है तथा आपात स्थिति के लिए प्रशासन पूरी तरह मुस्तैद है। उम्मीद जताई जा रही है कि मुख्यमंत्री इस पर जल्द ही सकारात्मक फैसला लेंगे। मुंबई में नए कोरोना केस और घटे हैं। महाराष्ट्र में शुक्रवार को कोरोना के 24,948 नए मरीज मिले। इनमें मुंबई के 1,312 मरीज है। राज्य में 103 लोगों की मौत हुई, जिनमें मुंबई के 10 मरीज शामिल हैं। राज्य में इससे पहले कोरोना से 31 अगस्त को 104 और 1 सितंबर को एक लोगों की मौत हुई थी। महाराष्ट्र की महिला पुलिस कर्मियों के लिए खुशखबर है। राज्य के पुलिस महानिदेशक संजय पांडे ने एक आदेश जारी कर उनकी सेवा अवधि में कटौती का निर्णय लिया है। डीजीपी के आदेश के मुताबिक अब पूरे महाराष्ट्र में महिला पुलिस कर्मियों को अब 12 के बजाय 8 घंटे ड्यूटी करनी होगी। महिला कर्मियों के लिए नया छोटा कार्य दिवस प्रयोगात्मक आधार पर लागू किया जाएगा।
आमतौर पर पुरुष और महिला दोनों कर्मियों की 12 घंटे की ड्यूटी होती है। निर्देश में कहा गया है कि महिलाओं के लिए 8 घंटे की ड्यूटी अगले आदेश तक लागू रहेगी। इसमें कहा गया है कि यूनिट कमांडरों को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि आदेश को लागू किया जाए। एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि महिला अधिकारियों को बेहतर कार्य जीवन संतुलन प्रदान करने के लिए यह कदम उठाया गया है, क्योंकि आमतौर पर उनके कंधे पर घर की भी जिम्मेदारी होती है। दोहरी जिम्मेदारी के निर्वहन में उनकी निजी जिंदगी कई बार हाशिए पर नजर आती है। अधिकारी ने बताया कि इससे पहले यह व्यवस्था Nagpur शहर, अमरावती शहर और पुणे ग्रामीण में लागू की गई थी। हालांकि आपात स्थिति में या त्योहारों के दौरान महिला कर्मियों की ड्यूटी के घंटे बढ़ाए जा सकते हैं, लेकिन यह केवल संबंधित जिला पुलिस अधीक्षकों या पुलिस उपायुक्तों की अनुमति से ही हो सकेगा। सुप्रीम कोर्ट से 12 बीजेपी विधायकों के निलंबन पर मिली करारी शिकस्त के बाद महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक ने अहम बयान दिया है। उन्होंने कहा कि इस फैसले की कॉपी विधानमंडल सचिव को मिलने के बाद वे इस आदेश को पढ़ेंगे, जिसके बाद उस पर अंतिम फैसला विधानसभा के अध्यक्ष लेंगे। यह मामला सिर्फ महाराष्ट्र विधानसभा का नहीं, बल्कि देश की सभी विधानसभाओं का है। मलिक ने कहा कि संसद का अधिकार या विधानसभा का अधिकार अंतिम है या उन पर सुप्रीम कोर्ट का आदेश लागू किया जा सकता है। इन तमाम बातों का संज्ञान विधानमंडल सचिव लेंगे। इन सब जानकारी के बाद ही अध्यक्ष महोदय अंतिम निर्णय लेंगे कि सुप्रीम कोर्ट का आदेश महाराष्ट्र की विधानसभा पर भी लागू होता है। विधानसभा में कानून बनाने का काम होता है, लेकिन यह कानून सही है या गलत, इनका फैसला सुप्रीम कोर्ट करता है। बीजेपी विधायकों के निलंबन का फैसला भी गलत और असंवैधानिक था, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने इसे रद्द किया है। माने ने कहा कि महाराष्ट्र सरकार ने कई जीआर गलत तरीके से निकाले हैं, उन्हें तत्काल रद्द करके नए जीआर लागू किए जाने चाहिए। इस बीच सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद महाराष्ट्र बीजेपी में खुशी की लहर है। मराठी फिल्म वरण भात लोणचा कोण नाय कोणचा में बच्चों को अश्लील हरकत करते दिखाए जाने के मामले में फिल्म निर्माता निर्देशक महेश मांजरेकर की मुश्किलें बढ़ सकती है। दो गैर सरकारी संगठनों ने मांजरेकर के खिलाफ अदालत में शिकायत की है। संगठनों ने मांजरेकर के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की मांग की है। मामले में सत्र न्यायालय में शिकायत करने वाली सीमा देशपांडे भारतीय स्त्री शक्ति की मुंबई अध्यक्ष है। अपनी याचिका में उन्होंने फिल्म के निर्माता निर्देशक के साथ सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष प्रसून जोशी का भी नाम लिखा है, जिस पर 31 जनवरी को सुनवाई होनी है। देशपांडे के मुताबिक फिल्म के ट्रेलर में नाबालिग बच्चे अश्लील हरकतें करते नजर आ रहे हैं। लैंगिक उत्पीड़न से बच्चों के संरक्षण से जुड़े कानून पॉक्सो का उल्लंघन है और यह कामुकता में रुचि बढ़ाने वाला है। इसलिए मामले में महेश मांजरेकर के खिलाफ पॉक्सो महिलाओं का अभद्र तरीके से पेश करने से जुड़े कानून के साथ IT act के तहत भी कार्रवाई की मांग की गई है। मामले में मुंबई पुलिस से शिकायत की गई थी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। इसके चलते अदालत का दरवाजा खटखटाया गया है। इसके अलावा क्षेत्रीय मराठा सेवा संस्था ने भी बांद्रा मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट में महेश मांजरेकर के खिलाफ शिकायत की है।
राज्यपाल सचिवालय के बाद अब राज्य सरकार ने भी राज्यपाल कोटे वाले विधान परिषद के 12 सदस्यों की सूची उपलब्ध कराने से इनकार कर दिया है। सूचना अधिकार कानून के तहत यह जानकारी मांगी गई थी। आरटीआई कार्यकर्ता अनिल गलगली कई महीनों से इस सूची की मांग कर रहे हैं। इसके पहले राज्यपाल सचिवालय ने भी आरटीआई के तहत वे नाम बताने से इनकार कर दिया था, जिसे राज्य मंत्रिमंडल ने राज्यपाल के पास भेजा था। गलगली ने राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में राज्यपाल द्वारा मनोनीत 12 विधान परिषद सदस्यों के लिए स्वीकृत प्रस्ताव एवं प्रस्ताव की जानकारी मुख्य सचिव कार्यालय से मांगी थी। मुख्य सचिव कार्यालय ने गलगली के आवेदन को संसदीय कार्य विभाग को भेज दिया। इस विभाग के कक्ष अधिकारी टी एन शिखरामे ने अनिल गलगले को बताया कि धारा आठ एक के तहत जानकारी उपलब्ध नहीं कराई जा सकती, क्योंकि मामला अभी पूरा नहीं हुआ है। गलगली के मुताबिक विधान परिषद के सदस्यों की नियुक्ति और भेजी गई सूची देने से राज्यपाल सचिवालय और महाराष्ट्र सरकार इन दोनों की ओर से टालमटोल किया जा रहा है। बता दें कि नवंबर 2020 में राज्य मंत्रिमंडल ने रिक्त हुई विधान परिषद की राज्यपाल मनोनीत 12 सीटों के लिए 12 नामों की सिफारिश राज्यपाल के पास भेजी थी, पर राज्य सरकार की तमाम कोशिशों के बावजूद राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने इन सूची को मंजूरी नहीं दी।
देश की सबसे अहम खबरों में आज दो मामले अदालत से संबद्ध है। एक में मैरिटल रेप पर केंद्र सरकार ने दलील दी है कि इस मामले में हम आंख मूंद कर पश्चिमी देशों की राह पर नहीं चल सकते, तो दूसरे में मद्रास हाईकोर्ट ने सुनवाई के दौरान टिप्पणी की है कि ईश्वर सर्वव्यापी है, ईश्वर को अपनी दिव्य उपस्थिति के लिए किसी विशिष्ट स्थान की आवश्यकता नहीं है। तो बिहार में अब सभी सरकारी शिक्षक शराबियों की पहचान करेंगे और इसकी सूचना उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग को देंगे। वहीं बीटिंग रिट्रीट के आज तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस का समापन हो जाएगा। इसी बीच कर्नाटक के शिक्षा विभाग ने कोलार जिले में स्कूल परिसर में छात्रों को नमाज अदा करा देने के आरोप में एक शिक्षक को निलंबित कर दिया है। देश के इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानें हमारे साथ। केंद्र सरकार ने दिल्ली हाईकोर्ट में पत्नी से रेप यानी मैरिटल रेप से जुड़ी जनहित याचिकाओं का विरोध किया है। केंद्र ने कहा कि पत्नी से रेप को आपराधिक माना जाए या नहीं, इसे लेकर आंख मूंद कर पश्चिमी देशों की राह पर नहीं चल सकते। सरकार ने कहा कि इस बात को वेरीफाई करने की कोई पुख्ता व्यवस्था नहीं है कि पत्नी ने कब सेक्स के लिए सहमति वापस ले ली, लिहाजा भारत को इस मामले में बहुत सावधानी से आगे बढ़ना चाहिए। केंद्र ने इस दौरान दहेज उत्पीड़न से जुड़ी आईपीसी की धारा चार सौ अट्ठानवे के दुरुपयोग का भी हवाला दिया। केंद्र ने हाईकोर्ट में कहा कि कई दूसरे देश और खासकर पश्चिमी देशों ने पत्नी से रेप को अपराध माना है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि भारत भी आंख मूंद कर उनके रास्ते पर चले। साक्षरता ज्यादातर महिलाओं का आर्थिक रूप से सशक्त नहीं होना, समाज की सोच, विविधताओं, गरीबी वगैरह तमाम अलग अलग फैक्टर्स की वजह से इस देश की अपनी कुछ अलग समस्याएं हैं। आखिर पत्नी से रेप किसे माना जाए, इसे आपराधिक बनाने से पहले इसकी साफ परिभाषा तय करने की जरूरत है। यह तय करना बहुत मुश्किल होगा कि किसी शादीशुदा महिला ने कब सहमति वापस ले ली। मैरिटियल रेप के मामले में परिस्थितिजन्य साक्ष्य बेकार हो जाएंगे। मद्रास हाईकोर्ट ने एक मामले की सुनवाई के दौरान कहा कि ईश्वर सर्वव्यापी है। ईश्वर को अपनी दिव्य उपस्थिति के लिए किसी विशिष्ट स्थान की आवश्यकता नहीं है। यह कट्टरपंथी है जो धर्म के नाम पर लोगों को विभाजित करती है और यही सभी समस्याओं का मूल कारण है। न्यायमूर्ति एस वैद्यनाथ और न्यायमूर्ति डी भरत चक्रवर्ती की खंडपीठ ने कहा कि याचिकाकर्ता मंदिर की स्थापना की आड़ में राजमार्ग संपत्ति को हड़प नहीं सकता है, जो किसी पंथ, जाति और धर्म की जगह सार्वजनिक उपयोग के लिए है। यदि याचिकाकर्ता भक्तों को विनायगर की पूजा करने के लिए मंदिर बनाना चाहता है तो वह अपनी जमीन पर या मंदिर के लिए उपलब्ध भूमि पर मंदिर बना सकता है और उसके बाद मूर्ति को उस स्थान पर स्थानांतरित कर सकता है। याचिका में तमिलनाडु के पेरम्बलूर जिले के वेपनथट्टई में एक मंदिर को हटाने के लिए राजमार्ग विभाग की ओर से जारी नोटिस को रद्द करने की मांग की गई थी। मंदिर के एक ट्रस्टी याचिकाकर्ता ने कहा कि मंदिर तीन दशकों से अधिक समय से अस्तित्व में है। जनता और परिवहन में कोई बाधा उत्पन्न किए बिना इसका निर्माण किया गया था। न्यायाधीशों ने इसे खारिज करते हुए कहा कि हर कोई सार्वजनिक भूमि पर अतिक्रमण करेगा और इस दलील के साथ आएगा कि किसी भी जनता को कोई बाधा नहीं है और इसलिए उन्हें अपना अवैध कब्जा जारी रखने की अनुमति दी जानी चाहिए। बिहार में शराबबंदी कानून को सफल बनाने और शराबियों पर नकेल कसने के लिए शिक्षा विभाग ने नया फरमान जारी किया है। इसके मुताबिक अब राज्य के सभी सरकारी शिक्षक शराबियों की पहचान करेंगे और इसकी सूचना उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग को देंगे। यह आदेश तमाम सरकारी शिक्षकों के साथ शिक्षक समितियों को भी दिया गया है। शिक्षा विभाग के इस फरमान के बाद राज्य का सियासी पारा गर्म हो गया है और इसे तुगलकी करार दिया जा रहा है। मुख्य विपक्षी दल राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने इसको तुगलकी फरमान करार देते हुए कहा कि शिक्षा विभाग का यह फैसला हास्यास्पद है, इसे तत्काल वापस लेना चाहिए। उन्होंने कहा कि बिहार में पहले ही शिक्षकों की कमी है, ऐसे में यदि शिक्षक पढ़ाने के बजाय शराबियों को ढूंढने में लग जाएंगे तो छात्रों को कौन पढ़ाएगा। कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता अजीत नाथ तिवारी ने सवाल उठाया कि जब बिहार में शिक्षक पाठशाला जाने के बजाय मधुशाला खोजने में लगेंगे तो छात्रों की पढ़ाई लिखाई कैसे होगी। उन्होंने इसे शिक्षा विभाग का सनकपन भरा फैसला बताते हुए तत्काल इसे वापस लेने जाने की मांग की। वहीं शिक्षा विभाग के इस फैसले पर जनता दल यूनाइटेड ने पूर्ण सहमति जताते हुए कहा कि शिक्षक समाज के हर तबके को जानता और समझता है। बिहार के तमाम शिक्षक अगर शराबबंदी के इस मुहिम से जुड़ेंगे तो इसको सफल बनाने में मदद मिलेगी।
बीटिंग रिट्रीट के साथ आज तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस का समापन हो जाएगा। आज़ादी के 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में इस समारोह का आयोजन आज़ादी का अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। हर साल दिल्ली के विजय चौक पर आयोजित होने वाले बीटिंग रिट्रीट समारोह में इस साल एक नया ड्रोन शो खास होगा। समारोह में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल होंगे। समारोह करीब पाँच बजे शुरू होगा। बीटिंग रिट्रीट के लिए 26 दिनों की लिस्ट बनाई गई है। इनमें केरल, हिंदी की सेना और ए मेरे वतन के लोगों की धुन को मुख्य तौर पर शामिल है। समारोह की शुरुआत बिगुल पर फैनफेयर गीत के साथ होगी। इसके बाद मास बैंड वीर सैनिक गीत और पाइप्स एंड ड्रम्स बैंड छह धुन बजाएंगे। केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल के बैंड तीन धुन बजाएंगे। इसके बाद एयरफोर्स का बैंड चार धुन प्ले करेगा। इसमें flight lieutenant L S Rupa Chandran की तरफ से खास लड़ाकू धुन भी शामिल होगी। इसके बाद नेवी का बैंड चार धुनें बजाएगा। फिर आर्मी मिलिट्री बैंड केरल, सिकिए मोल और हिंद की सेना नाम से तीन धुनें बजाएगा। मास बैंड तीन और धुनें कदम कदम बढ़ाए जा, ड्रमर्स कॉल और ए मेरे वतन के लोगों की प्रस्तुति देगा। समारोह का समापन सारे जहां से अच्छा के साथ होगा। महात्मा गांधी के पसंदीदा भजन की धुन अबाइड विद मी इस बार बीटिंग रिट्रीट में सुनाई नहीं देगी। 26 धुनों की लिस्ट में यह शामिल नहीं है। दूसरी बार इसे बीटिंग रिट्रीट से हटाया गया है। कर्नाटक के शिक्षा विभाग ने कोलार जिले में स्कूल परिसर में छात्रों को नमाज अदा करने देने के आरोप में एक शिक्षक को निलंबित कर दिया है। ये जानकारी एक सूत्र ने दी। सोमेश्वर पाल्या में Balchengappa Kannada model higher primary school के प्रभारी प्रधानाध्यापिका एस एम उमादेवी को लोक शिक्षण विभाग ने निलंबित कर दिया है। निलंबन आदेश में कहा गया कि सरकारी स्कूलों के शिक्षकों का कर्तव्य है कि वे राष्ट्रीय एकता की भावना पैदा करें। धार्मिक सहिष्णुता, प्रथाएं और परंपराएं होनी चाहिए। शिक्षक का कार्य कर्तव्य की उपेक्षा और उसकी ओर से लापरवाही को उजागर करता है। इससे सीखने पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा और शैक्षणिक संस्थान की समग्र प्रगति में बाधा आएगी। शिक्षक का यह आचरण एक सरकारी कर्मचारी की गरिमा के अनुरूप नहीं है और कर्नाटक नागरिक आचरण नियम के खिलाफ है। इसलिए शिक्षक के खिलाफ कार्रवाई शुरू करने का निर्णय लिया गया है। उमा देवी को अगले आदेश तक जांच लंबित रहने तक के लिए निलंबित कर दिया गया है। उन्हें बिना अनुमति जिला मुख्यालय से बाहर नहीं जाने के लिए भी कहा गया है। करीब 20 छात्रों का एक क्लासरूम के अंदर नमाज अदा करने का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। इस पर प्रतिक्रियाओं को देखते हुए यह निर्णय लिया गया है। दुनिया की तमाम बड़ी खबरों में आज पाकिस्तान की विशेष चर्चा है। जी हां, बताया जा रहा है कि भारत के S four hundred air defence system की काट के लिए पाकिस्तान चीन निर्मित हाइपरसोनिक मिसाइल की खरीदी करने जा रहा है।
चीन उत्तर कोरिया के रास्ते इसे पाकिस्तान को बेच सकता है। वहीं पाकिस्तान की इमरान खान की सरकार चाहती है कि भारत उनके तीस यात्रियों को अजमेर शरीफ, निजामुद्दीन दरगाह समेत कई धर्मस्थलों पर जाने की इजाज़त दे। तो व्यापार से लेकर हथियारों तक में पाकिस्तान की मदद करने वाला चीन अब उसके साथ अंतरिक्ष मिशन को भी बढ़ाने जा रहा है। इसी बीच रूस और यूक्रेन में जारी तनाव में एक नया मोड़ आ गया है। यूक्रेन के राष्ट्रपति ने कहा कि अमेरिका अनावश्यक रूप से ही रूस के हमले की योजना का डर दिखाकर यूक्रेन की अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुंचा रहा है। उधर एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि भारत सरकार ने 2017 में इजराइल का जासूसी सॉफ्टवेयर पेगासस खरीदा था। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानें हमारे साथ। भारत ने हाल ही में रूस से मिले अपने S four hundred air defence system को पाकिस्तान की सीमा के पास तैनात किया है। खबर है कि पाकिस्तान इसकी काट के लिए चीन निर्मित हाइपरसोनिक मिसाइल की खरीद करने जा रहा है। चीन इस सौदे के लिए तैयार भी है और संभवतः वह उत्तर कोरिया के रास्ते इसे पाकिस्तान को बेच सकता है। उत्तर कोरिया ने हाल ही में नई हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण किया है। दरअसल पाकिस्तान भारत के S four hundred air defence system के आने से घबराया हुआ है, जो खुद उसके हवाई क्षेत्र में उड़ रहे विमानों को भी मार गिरा सकता है। एस फोर हंड्रेड के एक्टिव रहने पर पाकिस्तान अपने पूरे हवाई क्षेत्र का इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। एस फोर हंड्रेड में 40 किलोमीटर से लेकर 400 किलोमीटर तक मार करने वाली मिसाइलें लगी हुई है। ये मिसाइलें एयरक्राफ्ट, क्रूज मिसाइल, बम और कुछ अन्य तरह की मिसाइलों को मार गिराने में सक्षम है। दूसरी तरफ पाकिस्तान जिस चीन निर्मित D F seventeen hypersonic missile को सीमा पर लगाने के मूड में है, उसकी मारक क्षमता 2500 किलोमीटर है और यह ध्वनि की रफ्तार से 5 या 10 गुना की स्पीड से हमला करती है। इसे गुआम किलर मिसाइल भी कहा जाता है। चीन इस हाइपरसोनिक मिसाइल को पहले ही अपनी सेना में शामिल कर चुका है। पाकिस्तान की ओर से प्रस्ताव आया है कि श्रद्धालुओं को भारत में हवाई यात्रा की अनुमति दी जाए। दोनों देशों के तल्ख रिश्तों की वजह से अभी केवल अटारी वाघा लैंड बॉर्डर और करतारपुर कॉरिडोर के जरिए ही श्रद्धालु आते जाते हैं। इस प्रस्ताव के जरिए इमरान खान की सरकार चाहती है कि भारत उसके तीर्थयात्रियों, जिनमें अधिकतर मुस्लिम होंगे, को अजमेर शरीफ, निजामुद्दीन दरगाह समेत कई धर्मस्थलों पर जाने की इजाजत दे। भारत ने जवाबी प्रस्ताव में कहा है कि वो बातचीत को तैयार है, मगर और धर्मस्थलों को एक दूसरे के नागरिकों के लिए खोला जाना चाहिए। श्रद्धालुओं के लिए लैंड रूट के अलावा यात्रा के अन्य साधनों को शुरू करने पर दोनों देशों के बीच जल्द चर्चा हो सकती है। इसमें वह हिंगलाज मंदिर भी शामिल है, जो पाकिस्तान में कट्टरपंथियों के निशाने पर सबसे ज्यादा है। पिछले 22 महीने में इस मंदिर पर 11 हमले हो चुके हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच और तीर्थस्थलों को खोलने पर बातचीत की सहमति ऐसे वक्त बनी है जब दोनों के रिश्ते रसातल में हैं। 2019 में पुलवामा आतंकी हमले के बाद दोनों देश युद्ध के कगार पर पहुंच गए थे। भारत और पाकिस्तान के बीच यात्रा के अधिकतर साधन बंद है। नई दिल्ली में पाकिस्तान के मिशन ने हाल ही में विदेश मंत्रालय को पाकिस्तान हिंदू काउंसिल की तरफ से एक प्रस्ताव सौंपा है।
पाकिस्तान के लिए एक और सौगात लेकर चीन आया है। खबरों के अनुसार व्यापार से लेकर हथियारों तक में पाकिस्तान की मदद करने वाला चीन अब उसके साथ अंतरिक्ष मिशन को भी बढ़ाने जा रहा है। चीन की ओर से कहा गया है कि इस्लामाबाद के सहयोग से वह अंतरिक्ष कार्यक्रमों को आगे बढ़ाएगा। शुक्रवार को चीन की ओर से घोषणा की गई कि वह पाकिस्तान के लिए अंतरिक्ष केंद्र बनाने से लेकर अधिक से अधिक उपग्रह प्रक्षेपित करेगा। चीन के अंतरिक्ष कार्यक्रम 2021 के तहत जारी किए गए श्वेत पत्र में पाकिस्तान का कई बार जिक्र किया गया है। इसमें कहा गया कि चीन पाकिस्तान के लिए संचार उपग्रह विकसित करने और अंतरिक्ष केंद्र निर्माण में सहयोग करने को प्राथमिकता देगा। इसके अलावा वह अगले पाँच साल में अंतरिक्ष पर अपने कार्यों को और भी ज्यादा बढ़ाएगा। चीन पहले से ही अपना खुद का अंतरिक्ष स्टेशन बना रहा है, जो इस साल के अंत तक पूरा हो जाने की उम्मीद है। चीन ने चंद्रमा और मंगल के लिए अपना अभियान सफलतापूर्वक पूरा किया है। पाकिस्तान से पहले चीन कई देशों की उपग्रह प्रक्षेपण में मदद कर चुका है। चीन की ओर से सैटेलाइट कैरिंग या फिर लॉन्चिंग सर्विस अब तक Saudi Arab, Pakistan, Argentina, Brazil, Canada को मुहैया कराई गई है। रूस और यूक्रेन में जारी तनाव में एक नया मोड़ आ गया है। यूक्रेन के राष्ट्रपति ने कहा है कि अमेरिका अनावश्यक रूप से रूस के हमले की योजना का डर दिखाकर यूक्रेन की अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुंचा रहा है। इसी बीच रूसी विदेश मंत्री ने यह भी कहा कि मॉस्को युद्ध शुरू नहीं करेगा, लेकिन अमेरिका और नाटो को चेतावनी दी कि वह पश्चिमी देशों को उसके सुरक्षा हितों को रौंदने नहीं देगा। उन्होंने यह भी कहा कि हम हमारी स्वतंत्रता और क्षेत्रीय अखंडता के लिए अमेरिका की ओर से दी गई सहायता के लिए शुक्रगुजार हैं, लेकिन मैं यूक्रेन का राष्ट्रपति हूँ, मैं यहाँ हूँ और मैं ज्यादा जानकारी रखता हूँ। मुझे किसी अन्य राष्ट्रपति की तुलना में ज्यादा जानकारी है। यूक्रेन के राष्ट्रपति का इशारा अमेरिकी राष्ट्रपति की ओर था। बता दें कि रूस ने यूक्रेन की सीमा पर एक लाख सैनिकों, टैंक, मिसाइलों और अन्य भारी हथियारों को तैनात किया है, लेकिन उसने इस आशंका का खंडन किया है कि रूस यूक्रेन पर कब्जा करने जा रहा है। माना जा रहा है कि अमेरिका के राष्ट्रपति की चेतावनी के बाद भी यूक्रेन के राष्ट्रपति और अन्य अधिकारी वहां के शेयर बाजार और अर्थव्यवस्था को युद्ध के डर से बचाए रखना चाहते हैं। कल बाइडन और जेलेंस्की के बीच हुई बातचीत में भी अमेरिकी राष्ट्रपति ने फरवरी में रूस के हमले की आशंका जताई थी। भारत सरकार ने 2017 में इजराइल का जासूसी सॉफ्टवेयर पेगासस खरीदा था। एक रिपोर्ट के अनुसार भारत सरकार ने 2017 में मिसाइल प्रणाली सहित हथियारों की खरीद के लिए हुए 2 बिलियन डॉलर के रक्षा डील में ही इजराइल सॉफ्टवेयर पेगासस खरीदा था।
एफबीआई के इस सॉफ्टवेयर को घरेलू निगरानी के लिए इस्तेमाल करना चाहती थी। रिपोर्ट में कहा गया है कि इजराइल के रक्षा मंत्रालय द्वारा नए सौदों के तहत पोलैंड, हंगरी और भारत समेत कई देशों को पेगासस दिया गया। बता दें कि जुलाई 2017 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इजराइल की यात्रा की थी। उस दौरान पीएम मोदी अपने समकक्ष बेंजामिन नेतन्याहू के साथ एक बीच पर टहलते हुए देखे गए थे। हालांकि दोनों के बीच दिखाई इस गर्मजोशी का कारण दोनों देशों के बीच हुई डिफेंस डील थी। दोनों देशों के बीच हुए दो बिलियन डॉलर समझौते में हथियारों और खुफिया सिस्टम की खरीद शामिल था। साथ ही इस डील में पेगासस भी शामिल था। हालांकि अब तक न तो भारत सरकार और न ही इजरायली सरकार ने माना है कि भारत ने पेगासस को खरीदा है। भारत में की गई जांच में बताया गया था कि जिन जिन के खिलाफ जासूसी होने की संभावना थी, उसमें कांग्रेस नेता राहुल गांधी, राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर, तत्कालीन चुनाव आयुक्त अशोक लवासा, सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव थे, सहित कई अन्य प्रमुख नाम थे। इस सूची में 40 पत्रकार भी थे। तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।